तो जैसा कि रेडिशन फिजिक्स में हमने लास्ट लेक्चर में एक नया टोपिक स्टार्ट किया था जिसका नाम था एलेक्ट्रो मेग्नेटिक इंडक्शन उसी टोपिक को आज हम कंटीनिव करेंगे जैसा कि मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर एलेक्ट्रो डैट मेंज चार्जेज या फिर एलेक्ट्रिसिटी और मेग्नेटिक डैट मेंज यहाँ पर चुम्ब किये इन दोनों प्रोपर्टीज की एक साथ हम बात करेंगे ठीक है तो सबसे पहले हमने यहाँ पर डिसकस किया था एलेक्ट्रो मोट्यू फोर्स दैट मिंस ऐसा फोर्स जो क्या कराए एलेक्ट्रों का मोशन कराए धैट मिंस करेंट का प्रोडक्शन कराता है ठीक है उसे एमफ कहा जाता है एलेक्ट्रो मोट्यू फोर्स कहा जाता है और induced EMF कौन सा होता है जब किसी भी कोईल में या फिर किसी भी कंड़क्टर में magnetic flux change होता है उसके कारण अगर कोई भी electromotive force उत्पन हो रहा है तो वो कहलाएगा induced EMF और उसके बाद में जो current उत्पन होगा वो कहलाएगा induced current ठीक है और जो ये process है that means कि जब अपन किसी भी कंड़क्टर में या फिर किसी भी कोईल में magnetic flux change करते हैं तो उसमें induced EMF produce होता है और induced current produce होता है ये process ये घटना करम ये phenomenon ही क्या कहलाता है आपका electromagnetic induction कहलाता है और इस electromagnetic induction के फराडे के experiment के बारे में भी हमने यहाँ पे discuss किया था फराडे के experiment में क्या था कि फराडे ने एक कोईल ली थी उस कोईल को galvanometer से connect किया था galvanometer से उसे connect इसलिए किया था ताकि उसमें जब भी current उत्पन हो तो हमें उसका पता चल जाए that means galvanometer deflection देगा और जिससे हमें पता चलेगा तो galvanometer आपको current के indication के बारे में बताता है अब आप क्या करते हो कि कोईल के pass में magnet को लेके जाते हो कभी तो और कभी magnet को दूर लेके जाते हो तो जैसा कि आपको पता है कि magnet के चारत of magnetic field होता है जैसे आप pass लेके जाओगे तो वो कोईल के अंदर magnetic flux change होगा और जैसे आप उसको दूर लेके जाओगे तब भी क्या होगा magnetic flux में change होगा और जैसे जैसे magnetic flux में change होगा जो आपकी कोईल है उसमें induced EMF produce होगा और उसके बाद में induced current उत्पन होगा और इसी current के कारण आपका galvanometer आपको deflection दिखाएगा ठीक है और जैसा है कि हमने यहाँ पर पढ़ा था कि जब तक हम magnetic flux change नहीं करते तब तक induced EMF produce नहीं होता है और ना ही induced current उत्पन होता है that means induced current के लिए और induced EMF के लिए magnetic flux में change होना बहुत जरूरी है फराडे के experiment में हमने एक चीज और भी पड़ी थी कि जरूरी ही नहीं है कि हम magnetic flux को change करने के लिए वहाँ पर magnet ही काम में ले हम वहाँ पर एक electronic circuit भी काम में ले सकते है और वेसी बात है आपको पता है कि जो electric current किसी भी conductor में flow होता है तो उसके चारो तरफ magnetic field उत्पन होता है अपने को चाहिए magnetic field चाहिए वो आप magnet से लो या फिर आप किसी भी conductor से लो तो जब आप conductor में current flow कराओगे तो क्या होगा magnetic field वहाँ पर magnetic field उत्पन होगा अब जैसे वो magnetic field उत्पन हो वो constant रहेगा बट जैसे आप उस conductor में जो current flow हो रहा है उसके circuit के switch को on-off करते हो तो on-off करने से क्या होगा वो magnetic field change होगा और magnetic field change होगा तो magnetic flux change होगा और magnetic flux change होने के कारण में जो pass में जो दूसरी coil रखी हुई है उसमें क्या होगा induced EMF produce होगा और induced current उत्पन होगा तो यह जो पूरा घटना करम था यह किसका था आपका electromagnetic induction का था अब अपन जो आज का जो अपना main topic है वो यहाँ पे रहेगा low of electromagnetic induction कल आप लोगों ने दो चीजे बड़ी थी एक तो फराड़े का experiment जिसमें फराड़े ने यह बताया है कि जैसे जैसे magnetic flux change करोगे जैसे वैसे करन दुखपन होगा दूसरा हमने लेंज के according उस current की direction के बारे में पता लगाया था ठीक है कि direction कैसे होगी जब अपन किसी भी magnet को पास में लेके जाते है तो वो oppose करता है अगर नोर्थ पोल को लेके जा रहे है तो वहाँ पे क्या होगा नोर्थ पोल क्रियेट होगा उसका oppose करेगा यह चीज़े हमने last lecture में discuss करी थी तो obvious ही बात है आज हम यहाँ पे discuss करेंगे अपना जो main topic है वो है laws of electromagnetic induction that means electromagnetic induction के नियम तो अब अगर electromagnetic induction के low और नियम की बात की जाए तो यहाँ पे अपने main दो low आते है एक faraday का नियम और दूसरा lens का नियम ठीक है अब faraday का नियम क्या बताता है और lens का नियम क्या बताता है वो चीज़े हम discuss करते हैं यहाँ पे वैसे दोनों चीज़े हम जो अपना faraday का experiment था उसमें discuss कर चुके थे बट यहाँ पे अगर अलग से आपको इनके lows के बढ़े में पूछा दे तब आपको क्या बताना है faraday का low सबसे पहले अपन discuss करेंगे a change of magnetic flux through a circuit causes an electromotive force to be induced in the circuit जैसा कि faraday के experiment में faraday ने बताया था वही faraday का नियम था faraday क्या बताता है a change of magnetic flux through a circuit अगर किसी भी circuit में आफ magnetic flux को change कराते हो causes an electromotive force to be induced in the circuit उस circuit के अंदर electromotive force produce होने का कारण क्या होता है वो magnetic flux change करना that means अगर आप किसी भी circuit में magnetic flux को change करते हो तो उसके कारणी या फिर magnetic flux के change होने के कारण उस circuit में EMF electromotive force induced होगा और उसके बाद में क्या होगा induced current उत्पन होगा the magnitude of the induced EMF is proportional to the rate of change of the magnetic flux and to the area of the circuit अब फराडे आपको ये बताता है कि the magnitude of the induced EMF that means जो आपका electromotive force वहाँ उत्पन हुआ उसका परिमान magnitude कितना होगा या फिर किसी से relate करता हो that means अपन कौन सी चीज़ बढ़ाएंगे तो वह बढ़ेगा और कौन सी चीज़ अगर अपन कम करते हैं तो आपका induced EMF उत्पन होगा is proportional to the rate of change of magnetic flux that means वह directly proportional होता है किसके magnetic flux के change होने की rate के magnetic flux के बदलने की दर के जितनी तेज या फिर जितनी ज़्यादा दर से magnetic flux को आप बदलोगे उतना ही ज़्यादा EMF electromotive force उत्पन होगा and to the area of the circuit और जो circuit का जो area है जो छेतर फेल है उसके भी वह क्या होता है directly proportional होता है that means अगर circuit का area बढ़ेगा that means induced EMF की मात्रा भी या फिर परिमान की बात की जाए magnitude की बात की जाए तो वह बढ़ेगा और अगर circuit का area कम है तो induced EMF भी कम होगा तो यहाँ पर हमने दो चीजों के बारे में discuss किया है अभी just फराडे के लोग के वल आपको यही बताता है कि किस तरीके से जब अपन magnetic flux change करते है तो circuit मे induced EMF उत्पन होता है और यह induced EMF किस किस से relate करता है तो अपने relation इसका पढ़ा है कि यह directly proportional होता है rate of change of magnetic flux magnetic flux के बदलने की दर और area of the circuit के अब अपन बात करते है अपना lens का लो जैसा है कि हमने last lecture में discuss किया थी कि lens का लो आपको current की direction के बारे में बताता है जब आप वहाँ पे क्या लेके आते हो magnet को pass में लेके आते हो call गई या फिर magnetic flux चेंज कराते हो तो उस condition में कौन से direction में current flow होगा या आपको कौन बताएगा lens gun EM बताएगा ठीक है the induced EMF is in such a direction जो current produce हुआ है जिसके current that means जहाँ पे EMF induced हुआ है ठीक है the induced EMF is in such a direction वो इस direction में होगा that it always opposes the change of magnetic flux which induced the EMF इस line को main line है आपके lens के लोगी इसको अच्छे से समझना दुबारा से समझा देता हूँ होता है क्या है जैसे मैंने आपको बता दिया कि oppose करता है वहाँ पे अब oppose करेगा किसका magnetic flux का वो कैसे करता है the induced EMF is in such a direction induced EMF की direction इस प्रकार होगी that it always oppose वो हमेशा प्रतीरोध करेगा किसका the change of magnetic flux which induced the EMF that means कि जो magnetic flux में जो change हो रहा था जिसके कारण EMF induced हुआ था उसी का वो क्या करेगा oppose करेगा ठीक है the induced EMF is in such a direction induced EMF की direction इस प्रकार होगी कि वो हमेशा प्रतीरोध करेगा उस magnetic flux का जिसके कारण अभी जो induced EMF उत्पन हुआ था ठीक है let 5 be the magnetic flux linked with the coil that means वो जो coil जिसमें magnetic flux change और हमने उसके लिया 5 magnetic flux को 5 consider किया है कि वो 5 है ठीक है of N turns and the induced EMF E is given by जो भी coil है उस coil में N तो turn है और EMF कितना produce हो रहा है small E produce हो रहा है और उसमें से जो magnetic flux change हो रहा है फिर जो link है उसके थूँ वो 5 है तो उस वक्त E की value क्या होगी that means EMF की value क्या होगी E is equal to minus D5 by DT D5 by DT यहाँ पर क्या बता रहा है change of magnetic flux per unit time time के according magnetic flux में change होने की दर तो यह चीज तो आपको किस ने बता दी थी फराडे ने बता दी थी कि अगर आप magnetic flux में change करोगे तो वो क्या होगा EMF को produce करेगा तो E is equal to D5 by DT क्या है यहाँ पर फराडे के according है बट अपने यहाँ पर minus sign लगाया यह minus sign ही आपको किसको denote करता है lens के नियम को denote करता है because minus sign आपको यहाँ पर बताता है first line के बारे में कि induced EMF के जो direction वो इस प्रकार होगी कि वो हमेशा oppose करेगा magnetic flux के change को जिसके कारण EMF induced हुआ है तो यहाँ पर minus sign या फिर यह जो negative direction है यह आपके lens के नियम को show कर रही है तो अभी जैसा हमने EMF निकाला वो केवल एक turn का था that means coil में जो turns होते है number of turns वहाँ पर एक turn की ही बात किए अब अपन बात करते है n number of turns अगर n number of turns होंगे तो क्या होगा e is equal to minus d5 by dt into n हम इसको n से multiply कर देंगे ठीक है simple से here negative sign represent the lens low यहाँ पर यह जो negative sign है यही क्या बता रहा है lens के low की that means lens के low को represent कर रहा है यहाँ पर last line में जो lens की spelling है वो थोड़ से mistake हो गई इसको l e n z कर लेना ठीक है lens low तो lens का low आपको क्या बता रहा है यहाँ पर current की direction के बारे में बता रहा है और वो current की direction क्या होती है that it always opposes वो हमेशा प्रतिरोध करेगी उस magnetic flux के change को जिसके कारण EMF produce हुआ था now we will discuss about the flaming's right hand rule हमने electricity and magnetism में एक discuss किया था flaming's के left hand rule के बारे में वहाँ पर short note मैंने आपको बताया था FBI F से force B से magnetic field और I से current ठीक है thumb, forefinger और middle finger तो इसी तरीके से आपका एक flaming's का right hand rule है अब right hand rule क्या बताता है या फिर right hand rule में क्या होगा तो simple सी बात है यहाँ पे भी वहाँ पे आपका left hand हमने काम में लिया था यहाँ पे right hand काम में लेंगे चीजे वही होंगी thumb, forefinger और middle finger और इन तीनों का अपने को क्या arrange करना होगा 90 degree के angle पे arrange करना होगा that means एक दूसरे के लमवत रखना होगा perpendicular रखना होगा और फिर यह क्या करते हैं कि जो आपका flaming's left hand rule है उसमें तो वो denote करते हैं force को, magnetic field को और current की direction को यहाँ पे हम discuss करते हैं कि किन किन चीजों को show करेंगे the direction of the induced EMF may be predicted by the flaming's right hand rule that means को जो induced EMF produce होता है उसकी direction को हम flaming's के right hand rule के दौरा भी predict कर सकते हैं predict का मतलब अनुमानित करना ठीक है, अनुमान लगाना अब किस तरीके से करेंगे to apply this rule इस rule को apply करने के लिए once right hand is arranged right hand को हमें arrange करने होगा किस तरीके से so that the thumb इस तरीके से कि जो अपना thumb है वो और the four finger and the middle finger are all being at right angle to each other four finger, thumb and middle finger तीनों एक दूसरे के लमवत होनी चाहिए 90 degree के कोन पे होनी चाहिए जैसे आप इनको arrange करते हो तो अब आपने discuss करते हैं कि क्या क्या show करेंगे if the thumb denotes the motion अगर thumb आपका क्या denote कर रहा है यहाँ पे motion को denote कर रहा है ठीक है of the conductor the four finger denotes the magnetic field और four finger किसको denote कर रही है magnetic field को denote कर रही है तब then the middle finger shall denote the direction of induced film EMF तो उस वक्त जो middle finger होगी वो induced EMF की direction को show करेंगे एक बार दुबारा से समझ लो कि अगर thumb यहाँ पे अगर की बात हो रही है ठीक है इस बात को ध्यान रखना पहले thumb और four finger की ही बात करेंगे हम इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखना paper के अंदर exam में ऐसे मत लिख देना यहाँ पे की middle finger इसको show करेगी जैसा कि आप डाइग्राम की थुरू समझ सकते हो यहाँ पे तीन चीज़े है thumb, four finger और middle finger तीनो 90 डिगरी के एंगल पे एरेंज की गई है एक दूसरे के लमवत है 90 डिगरी का कोन तीनों की बीच में तो अब आपन यहाँ पे डिसकस करतेंगे अगर thumb, motion of the conductor को show करता है और four finger, magnetic field की direction को show करती है तो middle finger, induced EMF की direction को show करेगी तो दोनों चीज़े डिसकस कर ली अपनने फ्लेमिंग्स का left hand rule भी डिसकस कर ली और फ्लेमिंग्स का right hand rule भी फ्लेमिंग्स का left hand rule आपको क्या बताता है फ्लेमिंग्स का left hand rule भी बताता है कि जब four finger, magnetic field की direction को show करे और middle finger, current की direction को show करे तो उस वक्त आपका thumb, force की direction को show करेगा और फ्लेमिंग्स का right hand rule आपको बताता है कि जब thumb, motion को show करे और four finger, magnetic field की direction को show करे तब उस वक्त middle finger, induced EMF की direction को show करेगी यही आपका फ्लेमिंग्स का राइट अंड रूल है तो यह आपके फ्लेमिंग्स का राइट अंड रूल और लेफ्ट अंड रूल हुए अब अपन बात करते हैं next topic की तो next topic में जैसा कि अभी अपन ने यहाँ पे discuss की electromagnetic induction की EMF produce हो रहा है induction that means induced EMF induced current change in magnetic flux then induced EMF और then induced current तो अब अपन यहाँ पे बात करेंगे self induction की अब self induction क्या होता है तो इसको समझने से पहले अपन दो चीज़े समझते हैं यहाँ पे that means दो topic है अपने एक है आपका self induction और एक है आपका mutual induction self जो की खुद के थुरू होता है ठीक है उसमें that means आपको किसी और की जरूरत नहीं है mutual जिसमें आपको एक दूसरी device की या फिर किसी और की help चाहिए होती है वो क्या होता है आपका mutual होता है induction यहाँ पे electromagnetic induction की ही बात की जा रही है तो अब self में क्या होगा in a single coil यहाँ पे केवल और केवल single coil होगी ठीक है और कोई नहीं होगा if there is a change in the magnetic flux अगर हम उसके अंदर magnetic flux में change करते है an EMF will be induced in the same coil तो क्या होगा उसी coil में जिस coil में आपने magnetic flux change किया है उसी coil में EMF induced होगा EMF produce होगा this phenomena is known as self induction तो यह जो गटना करम है यह जो phenomena है यही क्या कहलाता है self induction कहलाता है that means किसी भी coil में जब अपन magnetic flux change करते हैं तो उस magnetic flux के change होने के कारण जब उसी coil में induced EMF उत्पन होता है तो वो process वो गटना करम ही self induction कहलाता है अब इसका हम देखते हैं mathematical mathematical में क्या होगा consider a coil आप एक coil मान के चलते हो जिसमें end turn है carrying a current of eye जिसमें से eye current प्रावाईत हो रहा है let 5 be the magnetic flux linked with the coil तो उस coil में कितना magnetic flux है यह अब बात है current जब उसमें से बहेगा तो उसके चारत of magnetic field उत्पन होगा और magnetic field होगा तो magnetic flux होगा तो यहाँ पे अपनने तीन चीज़े consider कर ली कि end तो number of turns है eye current वहाँ पे flow हो रहा है और 5 उसमें magnetic flux है then 5 is directly proportional to the eye तो यहाँ पे क्या होगा 5 आपका eye के directly proportional होगा that means magnetic flux current के directly proportional होगा और वेसी बात है जितना ज़्यादा आप current flow कराओगे magnetic flux हो सीधा सीधा क्या कर रहा है current से relate कर रहा है और current के directly proportional है and the induced EMF E is given by अब क्या हो रहा है वहाँ पे अगर आप magnetic flux को change कराते हो तो magnetic flux को change कराने से क्या होगा EMF induced होगा और उसको हमने small e से denote किया तो अब अपन बात करते है कि small e किस से relate करेगा e is equal to minus d5 by dt यह अपने formula पढ़ा था length के low में ठीक है EMF क्या होता है that means minus d5 by dt अब जैसे कि अभी आपने यहाँ पे discuss किया phi is directly proportional to the i तो जैसे कि phi directly proportional है i के तो यहाँ पे अपना next derivation की next line होती है e is directly proportional to the minus d i by dt हमने phi को किस से replace कर दिया i से replace कर दिया जैसे हम phi को i से replace करते है equal to के sign की जगह आपका यहाँ पे क्या आगया proportionality का sign आगया अब जैसे हम इस proportionality के sign को हटाएंगे तो हमने यहाँ पे एक constant रखा है l e is equal to minus l d i by dt तो यहाँ पे तीन चीज़े आगई आपके एक आपका current ठीक है that means current के change होने की दर l और e अब अब डिसकस करते है यहाँ पे l क्या है where l is a constant called coefficient of self inductance या फिर self induction जो यहाँ पे self induction हो रहा है उसका गुणांक है constant है l और self induction का गुणांक है the self inductance of a coil is the emf induced in the coil when the current changes at the rate of 1 ampere per second तो जैसा कि हमने starting में लिखा e is equal to minus d5 by dt तो उसके according अपने को पता चल रहा है कि emf की value क्या होगी magnetic flux के that means जो आपकी magnetic flux के change होने की दर है उसके बराबर होगी अब वो कैसे होता है the self inductance of a coil किसी भी coil का जो self induction है is the emf induced वो क्या होगा induced emf होगा आपका जो last formula है e is equal to minus l di by dt वहाँ से अगर हम पता करें तो अगर e और l कब बराबर होगा वो चीज़े हम discuss कर रहे है l क्या है आपका self inductance है ठीक है और e आपका है emf तो अपन बात कर दें the self inductance of a coil is the emf self inductance क्या होगा emf होगा कब होगा in the coil when current changes at the rate of 1 ampere per second जब आपका जो वहाँ पे current बदल रहा है di by dt की value हो वो क्या हो 1 ampere per second that means di की value 1 ampere है और dt की value 1 second है तो वहाँ पे उसकी value क्या होगा 1 होगा और जैसे वो value 1 होती है formula में तो आपका e is equal to minus l हो जाता है that means induced emf self inductance के बराबर हो जाता है self induction के unit क्या होती है हेनरी होती है अब अपन बात करते हैं 1 हेनरी की 1 हेनरी is the inductance of the circuit 1 हेनरी उस circuit का inductance है in which an emf of 1 volt is induced जिसमें electromotive force कितना उत्पन हो रहा है 1 volt उत्पन हो रहा है और वो भी कब हो रहा है जब उसमें जो current change हो रहा है उसकी दर क्या है self inductance कब होता है जब emf कितना produce हो 1 volt प्रोडूस हो और वो भी कब जब आपका current जो बदल रहा है वहाँ पे current के change होने की दर वो कितनी हो 1 ampere per second हो तो उस वक्त inductance कितना कहलाएगा 1 हेनरी कहलाएगा that means 1 हेनरी के लिए 2 condition है emf कितना होना चाहिए 1 volt होना चाहिए और current के change होने की जो rate है या फिर जो current के change होने की जो दर है वो आपकी होनी चाहिए 1 ampere per second अगर ये दोनों condition फुल्फिल होती है तो उस वक्त उस circuit का जो self inductance होगा वो क्या होगा 1 हेनरी होगा जैसा कि अब diagram में देख रहे हो यहाँ पर क्यों एक ही coil दर्स आई गई है एक ही coil में हम current flow कर रहे है अब अपन बात करते हैं अपने mutual induction की अब mutual induction में क्या होगा जैसा कि अपन यहाँ पर diagram से ही समझ लेते हैं अपने पास यहाँ पर 2 coil आ चुकी है ठीक है और जैसा ही 2 coil आती है तो एक बार आप दुबारा remind करो फराडे के experiment को फराडे के experiment में हमने starting में magnet ले थी लेकिन second में अपने क्या लियत लिया था coil ले लिए थी that means 2 circuit लिये थे एक primary circuit होता है और एक अपना secondary circuit होता है एक circuit में आप current flow कराते हो current को change गराते है और दूसरे के अंदर आपका induced EMF उत्पन होता है उसी process को हम यहाँ पे लेके चल रहे है that means उसी process को क्या कहा जाता है mutual induction कहा जाता है when two coils are placed very close to each other जब हम दो coil को बहुत पास-पास में रखते हैं the magnetic flux change in one coil पहली coil के अगर बात की जाए induces an EMF in the other coil तो वो क्या करेगा दूसरी coil के अंदर electromotive force produce करेगा induce करेगा this phenomena is called mutual induction और यही phenomena यही घटना करम क्या कहलाता है mutual induction कहलाता है that means जब आप दो coils को पास-पास रखते हो और एक coil में magnetic flux change होने के कारण अगर दूसरी coil में induced EMF उत्पन हो तो वो घटना करम वो process वो phenomena ही क्या कहलाता है mutual induction कहलाता है consider two coils आपने दो coil मान के चलते हो आप एक P है और एक S है placed close to each other दोनों एक दूसरे के पास-पास रखे हुई है if a current is passing through P यहाँ पे I missing है I लिख ले न if a current capital I is passing through P अगर हम P से क्या कर रहे है current I को pass कराते है a change in magnetic flux take place वहाँ पे क्या होगा magnetic flux में change होगा this will produces an EMF in the coil P इससे क्या होगा कि P में ही क्या होगा magnetic flux change होगा और P में ही EMF produce होगा that means यहाँ पे बात हो रही है self induction की सबसे पहले पहले self induction की process होगी then किसके होगी आपकी mutual induction की अगर अपन अकेला P को लेके चलें तो यहाँ पे self induction होगा जैसे आप coil के अंदर current flow करा होगा coil में magnetic flux change होगा magnetic flux change होने के कारण वहाँ पे induced EMF उत्पन होगा और induced EMF उत्पन होने के कारण process होगी आपकी self induction की this will produces an EMF in the coil P which in turn induces an EMF in the coil S तो जैसे ही आपकी P में क्या होगा यहाँ पे EMF प्रोड्यूस होगा वह क्या करेगा S में आपका EMF प्रोड्यूस करेगा ठीक है अब वह S में EMF प्रोड्यूस बाद में होगा पहले किसमें होगा P में होगा जो primary coil आपकी जिसमें आप current flow करवा रहे हो ठीक है तो यह जो प्रोसेस है यह आपकी क्या कहलाती है mutual induction कहलाती है अब अपन बात करते हैं इसके mathematical कि that means कि जब हम current I flow कराते हैं E EMF प्रोड्यूस होता है तो जो आपकी second coil उसमें क्या होगा let 5-1 be the flux in the coil P अपन बात करें कि P coil में आपका magnetic flux कितना है 5-1 है due to the current I-1 flowing in it that means कि आपकी जो P जो primary coil है यहाँ पे जिसमें आपने starting में current दिया अगर उसमें I-1 current flow हो रहा है और उसमें magnetic flux आपने कितना बताया है 5-1 flowing in it and 5-2 be the flux induced in the coil S और coil S में आपका जो magnetic flux उत्पन हो रहा है 5-2 है due to 5-1 in the coil P that means कि P coil में अगर 5-1 है तो उसके कारण S coil में क्या होगा 5-2 होगा और P coil में जो current flow रहा है वो कितना है I-1 है यह आप यहाँ पे मान के चल रहे हो तो then 5-2 is directly proportional to the I-1 तो आपका क्या होगा 5-2 सीधा होगा सीधा I-1 से relate करेगा that means कि जो S coil में जो magnetic flux change हो रहा है या फिर magnetic flux produce हो रहा है वहाँ पे वो सीधा किस से relate करेगा I-1 that means P coil में जो current आप flow करा रहे हो that means अगर वो आप current जादा flow करा होगे तो 5-1 बढ़ेगा और 5-1 बढ़ेगा तो 5-2 बढ़ेगा that means 5-2 directly relate करेगा I-1 से 5-2 directly proportional to the M I-1 अब यहाँ पे M क्या है आपका फिर से constant आता है where M is a constant cold coefficient of mutual induction इसको क्या कहा जाता है mutual induction का गुणांक कहा जाता है for the two coils दोनों coils के लिए if E-1 and E-2 the induced EMF in P and S और P और S के अगर induced EMF की बात की जाए तो P के लिए आपका induced EMF हम मानके चलते हैं E-1 और S के लिए हम मानके चल रहे हैं E-2 तो इनकी value क्या होगी E-2 is equal to minus D-5-2 by D-T E-2 की अगर बात की जाए तो वो होगा minus D-5-2 by D-T ठीक है और जैसा ही अभी अपने discuss किया कि Phi-2 क्या है M I-1 यहाँ पे तो अपन इस formula को next लिख सकते हैं E-2 is equal to minus M D I-1 by D-T यहाँ पे M होगा आपका mutual induction का coefficient गुणांक I-1 current flow in the primary coil that means P coil ठीक है और अगर D I-1 D-T की बात की जाए तो जो आपका primary coil में current flow रहा है उसके change होने कि दर क्या कहलाएगी D I-1 by D-T जैसे जैसे वो directly relate करती है आपकी E-2 से ठीक है जैसे जैसे उसमें change आएगा उसी के through आपके E-2 that means EMF in the second coil EMF in the S coil ठीक है यहाँ पे आपके पास आपनने जो consideration किये है value के वो थोड़े जादा है उसमें confuse ना हो जो आपकी P coil है उसमें जो current flow होगा वो I-1 होगा वहाँ पे EMF E-1 होगा magnetic flux phi-1 होगा ठीक है अगर second coil के बात की जाए तो second coil में आपका EMF E-2 होगा ठीक है और magnetic flux phi-2 होगा Hence the coefficient of mutual induction of the given pair of coil is equal to the EMF induced in the one coil when the current through the other coil changes at the rate of 1 ampere per second तो यहाँ पे जो अपना last formula E is equal to minus M Di1 by DT तो इस formula इसने यहाँ पे theoretically आपको बताया है इसको समझना अच्छे से Hence the coefficient of mutual induction of the given pair of the coil जो आपको coil का pair दिया गया है उसका जो mutual induction का coefficient है that means M ठीक है is equal वो किसके बराबर होगा to the EMF induced in one coil एक coil में EMF produced हो रहा है उसके equal होगा that means M is equal to the E-2 अपने बात किये last formula में ET is equal to minus M ठीक है when the current through the other coil जो दूसरी coil है उसमें से जो current pass out हो रहा है उसके change coil changes at the rate of 1 ampere per second अगर उस current के बदलने की दर क्या है 1 ampere per second that means अगर DI by DT की value 1 ampere per second DI की value 1 ampere और DT की value 1 second तो उस वक्त आपका M क्या होगा E-2 के बराबर होगा उसी चीज़ को पेर दिया गया है उसका mutual induction है उसका गुणांक M किसके बराबर होगा is equal to the EMF induced in one coil एक coil में जो EMF produced हो रहा है उसके बराबर होगा जब दूसरी coil में जो current flow हो रहा है उसके बदलने की दर क्या हो 1 ampere per second हो the unit of the mutual induction is also henry mutual induction की unit भी क्या कहलाती है transformer में यूज गया तब transformer क्या होता है यह हम इसी unit में अपना जो topic चल रहा है electromagnetic induction इसमें हम आगे discuss करेंगे transformer के बारे में तो इस चीज को ध्यान रखना यहां पे कि आपका जो transformer का जो basic principle होगा वो mutual induction ही होगा तो यहीं पे अपना आज का topic complete होता है आज हमने mutual induction, self induction, Fleming's right and rule, Faraday का नियम और Lange का नियम इन सब के बारे में अच्छे से discuss किया Thank you 就會裡 बारे teenage अीज अवो झाल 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 झाल